क्य00 हलो वट्ट्सब्ड मàiनेम जाम विनेम इस गळात बादफ थांपान एंड टोने इंड़र यह इंस वीडिवे इंपर है कि आज हम इस वीडियो में देखेंगी objects in type script तो चलिए guys शुरू करते लेकिन सबसे पहले guys में आपको बताना चाहूंगा कि अगर अब तक आपने मेरी चैनल था पर टेक्निकल को subscribe नहीं किये अब हम क्या करेंगे कि यह classes में हम कैसे object को add कर सकते हैं I mean how to create an object अब हम देखते हैं आप इसको simply कर तो एक instance भी बोल सकते हो इस class का तो अब हम क्या करने वाले है इस class का एक instance create करने वाले है and उस instance के through हम यह get first name and get last name के function को call करने वाले है उसके जो output होगा हम हमारे console में print कराएंगे तो देखें कैसे हम object बनाते हैं कैसे एक instance बनाते हैं simply देखें so to create an instance of the class class का instance बनाने के लिए we have to use the new keyword यह आप देखें तो and ew हमें यह keyword का use करना पड़ता है simple और हमें बता तो जो अब हर बाप हो तो बाकी जो वीडियो में आपने वीडियो नहीं बाकी जो languages अगर आपने सिखा जाबा PHP से साब कुछ विए तो वहाँ पे भी हम क्या करते हैं simply new लिख यह new keyword का use करते हैं simple यहां पे भी यह जो फालोड बाइडी क्लास्स निम ना तस्टेक्स फॉर दिस सेम कहें देखें सिंटेक्स यहां पर यह वर न मत लिखें लेट लिखिए ठीक है अब अब लेट ऑब्जेक्ट का नाम आप कुछ भी देख सकते हो इकवोल टू यूज करना है अगर पारमेटर है तो पास कीजे ने तो empty तो इस से लिखें से क्या करते हैं तो अब देखेंगा इसमें क्या करता हूं पहले यह जो मेरा क्लास है यूटूब्स इसका मैं ऑब्जेक्स बनाता हूं सबसे पहले देखिए तो यहां पर जाता हूं परफेक्टली और इसको मैं नीचे से कर देता हूं ठीक है तो यहां पर देखिए क्या करता हूं मैं सबसे पहले मैंने क्या बता है आपको अब्जेक्स का नाम बनाना इंस्टेंस का नाम सो मैं क्या लिख देता हूं यूटूब ऑब्जेक्ट और YouTube object फिर आपको देना equal तो फिर आपको उसकरना new keyword आपका class का नाम parentheses semicolumn और मैंने कुछ भी यहां पर पास नहीं किया क्योंकि मेरे कुछ है नहीं यहां पर पास करने के लिए तो अब मैं क्या चाहता हूँ गाई सब मैं चाहता हूँ कि यह जो first name है न मैं सिवा भी आपको first name करके दिखाता हूँ तो देखे first name की value अगर मुझे print करानी हूँ तो कैसे आपका यह लेना है object का नाम जो अभी मैंने create का instance dot first name यह देखे गाई मुझे कुछ करने की जहतीन automatic यहां पर हमारे intelligence बता देता हूँ यहां पर देता हूँ यहां पर देता हूँ अब मैं क्या चाहता हूँ गाई मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं first name को call करूँ यहां पर देखे first name method यह देखे क्या यह method है function नहीं method function को अगर हम class के अंदर उसकर तो वह method कहला था simple इतना तो मैं इसको click कर जाता this is it और यहां पर curly braces I mean parenthesis तो अब मैंने क्या किया एक instance create किया उसमें मैंने first name की value भी assign करा दी उसके बाद मैंने क्या किया एक get first name को call किया मतलब इसको call क्या call करके तो कुछ मिले गाई नहीं कुछ है नहीं इसके अंदर तो मैं क्या करूंगा यहां पर मैं simply console.log लिए console.log ठीक है parenthesis दिया semi column अब देखे यहां पर मैं क्या करता हूं पहले तो मैं यह क्या बोलते डबल कोट के अंदर लिखता हूं my first name ठीक है my first name is simple इतना लिखा इस पेस देता हूं अब मैं concatenate करता हूं यहां पर simply देखे अपने क्या करता हूं first name लिखता हूं ठीक है देखे by default this dot first name आया अब देखे इतना अच्छा है और यहां पर जो मैंने this dot first name लिखा ना गए तो यहां पर basically this can denote कर रहा है that it's a member for access यह क्या है हमारे member है ठीक है तो हमारे YouTube में total कितने member है एक दो तीन चार पांच टोटल पांच member जिसमें से यह जो तीन है वो मेरे fields है और जो बागी के इस दो member से वो मेरे methods है तो यहां पर this dot first name में यह बोल रहा है यह जो हो रहा है यह जो मैंने first name लिखा वो member access है तो यह किनका इनका इसको कहा तक है यह YouTube class तक है तो इसका member कौन हुआ यह है दूसरा member first name तो basically this dot first name वो इसको रिप्रेजेंट कर रहा है समझ रहा है मैंने आप आपको दिखाता अगरा first name नहीं लिखते हो I mean this नहीं लिखते हो तो error बता जाता है यहां पर automatic देखे ना लिखा भी है this dot first name आना चाहिए बोलके तो this dot first name this is it देखे थे नहीं जीए गाइस object x को मैं थोट छोटा कर देता हूं आपको आपको clear देख रहे तो हमने class बनाया उसका मैंने instance बनाया instance में first name की value मैंने assign कराया अब मैंने उस function को call किया I mean उस method को call किया और उस method में मैंने console.log my first name is this dot first name तो अब मुझे मेरा first name से ही simple इसको मैं क्या करता हूं cmd में जाता हूं मैं already उसी पे ही उसी folder पे जांपर मेरा काम चल रहा है so मैं क्या करता हूं लिख टाउन tsc classes ठीक है एदेखे classes का नाम क्या classes ts all right ठीक है classes ts.js इसको मैंने किया compile आप में क्या करता हूं कैसी जो मेरा compile line इसको मैं watch mode में रख जाता हूं ताकि जब भी मैं save करूं तो automatic compile automatic हो जाया all right ठीक है और मैंने index.html में भी देखे उसको save करके रखा ठीक है तो आप मैं directly क्या करता हूं इसमें जाता हूं जो कि मैं पहले से उसी पही हूं तो अगर मैं इसको refresh करूंगा बूम गाइस आप देख सकते हो my first name is thapa technical तो हमने हमारा object create किया object के थुरू call के now we have my first name is this.first name मैंने क्या दिया था यहां पर देखिए thapa technique तो इस तरिके से हम object instance create करके हम किसी भी classes की fields या function को call कर सकते है methods को call कर सकते है तो यही classes का main है अब ऐसा जी कि आप इस class का कितना भी object बनाओ कितना भी call करते हो था वो आपकी उपर है कि हमने जो एक common है एक human being एक YouTube का वो मैंने एक जगे पर store करके रख दिया this is it तो I hope guys आपको समझ गया कि यह object किया है classes किया अगर आपको वीडियो पसंद है थोड़ा सभी प्रीज इसको like किजिए अपने सारे दुस्तों के साब share किजिए और मेरे channel thapa technical को subscribe किजिएगा और देखे आप देख सकते हैं कि फांत दिन बाद किए छे दिन बाद किए तो ज़च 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 इसको 10,000 सब्सक्राइब कर दे जागा है बहुत हुशी हुगी और मैं लाइव आने के पूरी गोश्ट हूँगा ठीक है तिल देन गई तक यू ज़च टेक्या कि बाद कर दो हुआ है